हमिशा कोशिश करो कि जो भी आप कर रहे हो उसके साथ साथ में कुछ और भी करो कि खाली बैट गए ना और एक बार खाली बैटने की आदत अभी इस एज में पढ़ गई तो आगे जागर कि आपसे कामी नहीं होगा आप समझ रहे हो ऐसे बहुत सारे लोग हैं और इंडिया पे तो बढ़े पढ़े हैं घलत टाइम पे खाली बैठने की आदत पढ़ गई अब खाली बैठने की आदत पढ़ेगी तो आपको सरकल कैसे लोगों के साथ में बनेगा वो लोग जो खाली हैं बिल्ले हैं अब बिल्ला आदमी क्या करेगा टाइम को पास करने के लिए टाइम पास करेगा टाइम पास कैसे होता है पत्ते के लेगा पत्ते खेलेगा सट्टा लगाएगा उल्टे सीधे काम करेगा राइट यह सब मिलता जोता है पत्ता सट्टा सुट्टा इन टा से बचके रहो जी आप समझ आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं does it make sense कि अगर आप खाली हो गए है चोईस आपके हाथ में है यह कैसा करियर चूज कर लिया जहां पर कि आप गए कुछ क्लासे अटेंड करी और उसके बाद में खाली हो अब आप कह रहे हो कि यार सही है खाली टाइम है तो आप टाइम पास करो दिस वान ओप्षिंट क्या है कि खाली टाइम है इसको यूटिलाइज करो let me do something to make myself better not just in terms of education but overall most important advice में आपको यह दे सकता हूँ based upon my understanding and experience कि कभी भी खाली मत रहो कुछ भी करो कुछ ऐसा हो सकता है जो आपके करियर से बिल्कुल भी related नहीं है लेकिन आपका मन कर रहा है अंदर से करने का और उसमें कोई बहुत बड़ी investment नहीं है ना टाइम की ना पैसे की for example, Steve Jobs का नाम सुना है आप लोगोंने तो he was in one of the best universities in the world और उन्होंने साथ-साथ में क्या किया था पता है किसी को Calligraphy Calligraphy कहा है connection he was not in an art college but he was learning calligraphy लेकिन आगे जाकर के जब उन्होंने अपने dots को connect किया इसको बोते है connecting the dots तो उनको पता लगा कि इसका बहुत बड़ा हाथ था उसमें ठीक है तो यह छोटी-छोटी चीज़े होती है life में जो आपकी personality को एक अलग level पे ले जाती है चाहे वो कुछ भी हो मतलब आप यह भी कह सकते हो कि दोस्तों के साथ में गुमना ही है तो उसको भी time pass करने के motive से मत गुमो कुछ सीखने के motive से गुमो आप समझ गया ना मतलब कि अगर दोस्तों के साथ में बैठ करके सुट्टा भी मार रहे हो तो वहां पर भी अपना mindset यह रखो कि यार मैं अपना time pass नहीं कर रहा हूँ time को utilize कर रहा हूँ why not? this is the way of thinking जो आपको बहुत आगे ले जा सकता है life में because time pass इतना गंदा word है that means कि आप डल हो गए there is nothing like time pass for me in my life everything is utilization of time कुछ भी कर रहे हो कुछ नो कुछ सीख रहे हो कि मतलब कभी खुद ने जादा पी ली या किसी दोस्तों ने जादा पी ली तो देखो पी कर गया आत्मी कैसी कैसी हर्गते करता है समझ रहे हो और उसकी वैसे क्या गडबड होती है कभी डंडे भी पढ़ सकते है कुछ भी हो सकता है तो उस समय भी उससे भी कुछ नो कुछ सीख लो कुछ नई दोस्त बनाए हैं अपने कॉलेज में तो वहाँ पर भी कुछ सीखो तो आप क्या करोगे आप सुनोगे उनकी बातों को आप समझोगे आप उनसे बात करोगे और हर आदमी को ऐसे लोग अच्छे लगते हैं जो उनसे बात करें ना कि अपनी अपनी बोलते रहें मतलब सबको अच्छा लगता है कि वो सुने बैट करके यह जी चीजे हैं छोटी छोटी होती है लेकिन अगर आपका सीखने का मैंडसेट है और आप 24 घंटे इस तरीके से कुछ नो कुछ सीख रहे हो ना तो यू नोटेश कि आप धीरे-धीरे अंदर से बेटर होते चले जा रहे हो कि मतलब सिरव आप एक कॉलेज से डिगरी लेकर के नहीं निकल रहे हो बट यू आर बिकामिंग अब बेटर यूमन भी बट बड़ी चीज है एक तो है कि आप एक डिगरी लेकर के निकल तो आए लेकिन परस्टालिटी आपकी वैसी की वैसी है जब आप कॉलेज में गहे थे यह माइनर चेंजे आए यह आप पूरे तरीके से ट्रांसफॉर्म हो है कि आपको अगर कोई हर एक साल बात मिलेगा तो मिल करके क्या कहेगा अगर वह कह रहा है कि यार तू वैसा ही है बिल्कुल नहीं बदला तो समझे हो आप गलट राएक नहीं हो लोग इसको कॉंप्लिमेंट समझ लेते हैं तो यह सिरफ अभी के लिए नहीं है कि अभी आपकी एज है अठारा साल उनने साल तो यह अभी के लिए पूरी लाइफ के लिए लेकिन पूरी लाइफ के लिए यह टिके कैसे रहोगे इस थौट के ओपर जिसके आपको बात कर रहा हूं कि कुछ नो कुछ सीखते रहना है अगर आपने भी नोट किया होगा तो आज से चार साल पहले जो मेरे सेशन्स देखे होंगे और आज जो सेशन्स देख रहे हो उसमें आपको जमीन आसमान का फर्क मिल रहा हो तो क्या हो रहा है कभी सोचा है मैं कॉंस्टेंटली ग्रो करता चला जा रहा हूं मतला आप अगर मेरे को अभी मिल रहे हो अगर अगले छे महने बाद मिलोगे तो यू उड़ फाइंड दिफरेंट पोसं कुछ लोगों को इसमें थोड़ा अनकमफर्टेबल भी लगेगा वो कहेंगे यार ये तो कल कुछ कह रहा था आज कुछ कह रहा है अरे ना बदल गया भाई समझ कहें ना that means I am growing मेरी understanding भढ़ रही है I am not stagnant मैं रुक्यों पानी के जैसा नहीं हूं जिसमें काई जम जाती है मैं बहतों पानी के जैसा हूं बह रहा हूं बढ़ी तेजी से बह ठीक है तो most important यहां पर अगर अभी तक मैंने जो कुछ भी कहा उसको अगर मैं समप करूं तो most important busy रहना है अगर आप कोई भी ऐसा काम कर रहे हो जहां पर आप कुछ भी सीख रहे हो चाहिए वो काम थोड़ा सा गलत भी है दुनिया की नजर में करोगे तो वैसे भी लेकिन अगर सीख रहे हो तो वो गलत काम भी सही है गलत काम क्या है मुझे बताने की जरुवत नहीं है आप लोग ज़्यादा अच्छे से जानते हो बहुत तरह के गलत काम है इस दुनिया में गलत काम भी अगर आप एक learning attitude से कर रहे हो कि मुझे सीखना है and I need to grow out of it तो वो अच्छा है और एक सही काम भी बस करने के लिए कर रहे हो तो बिकार है कि घरवालों ने कहा है कि यह career choose करो और पढ़ो तो हां बस घरवालों ने कहा है तो मैं पढ़ रहा हूं पढ़ करके मिरेको नौकरी लग जाएगी यह हो जाएगा सब बिकार है ठीक बात है ना कि आप आप सही काम तो कर रहे हो लेकिन उसका फाइदा क्या है if you're not charged about it if you're not excited about it तो होगा क्या कि अगर ही सीखने वाला attitude होगा तो you will never get stuck in your life आप constantly आगे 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 भढ़ते चले जाओगे, grow करते चले जाओगे खाली बैटने से अच्छा है कि कुछ आप बेकार का का म कर रहे हो अगर कुछ नहीं करने के लिए तो जहां करके अपने घर से निकल जाओ घर से मतलब घर छोड़ना नहीं है आगे घरवाले मेरे पास आजाए कहा है जी हमारा बच्चा घर से निकल जाओ का मतलब आपके घर में बैठे होए हो, ठगे होए टीवी देख रहे हो, उससे अच्छा है कि भार बैठ जाओ जा करके, और जा करके बैठ करके लोगों को observe करो, देखो लोग क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, जो आप बनना चाहते हो, जो आप बनने वाले हो, जो किसी मुटिनैशनल कंपणी में जाओ अगे ऐस वर देखो उन लोगों को जो वहां पहुछ चुके हैं जहाँ पहुचना चाहते हो जाकर के उन लोगों से बात करो बात तो करी लेंगे आधा कने में दिक्कत है लंच ब्रेक होती है उसके टाइम पर लोगों से बाद करी कितना कुछ सीखने को मिल सकता है उनको बताओ कि ऐसे से मैं यहां पर हूँ इस कॉलेज में हूँ और मैं आगे जा करके कुछ ऐसा करने का सोच रहा हूँ तो I just want to learn something from you can you share something out of your experience to me it would be really helpful for me सोचो तो उनसे बात करके आप जो सीखोगे क्या हो छोटी चीज हो की बहुत बड़ी चीज हो सकती है तो यहां पर क्या हो रहा है आप एक तो busy हो रहे हो दूसरा आप सीख रहे हो कुछ constructive सीख रहे हो तो हो सकता है उनसे बात करके आपको ideas मिलेंगे कि जो तुम कर रहे हो सिर्फ उससे कुछ नहीं होने आला साथ में ये भी कर दो तो now you have an edge मतला आपके college में जो हजारों बच्चे हैं और आप हो आप में और उनमें एक फर्क आ गया तो कि अब आप कुछ ऐसा कर रहे हो जो वो नहीं कर रहे चाहिद वो समझ नहीं पा रहे वो देख नहीं पा रहे बट आप देख पा रहे हो आप समझ पा रहे हो तो इस तरह से आप अगर अपना ये mindset बना सको कि मुझे चाहिए मैं कुछ भी कर रहा हूँ एक तो मेरे को हमेशा अपने आपको busy रखना है और कुछ नों को सीखते रहना है सीखते रहना है then you'll keep on growing and then this growing will become your habit आदत पढ़ गई जिसे हरी की अपनी एक आदत पढ़ जाती है वो आदत इसी एज से पढ़नी शुरू हो जाती है आदते अभी से पढ़नी शुरू हो जाएगे अभी अगर आदत पढ़ गई कि यार बस मेरे को ना कहीं से कमफर्टेबल लाइफ मिल जाए समझ गए है गए पूरी लाइफ के लिए मिल भी गई तब भी मरे नहीं मिली तब भी मरे नहीं मिली तो रोते रहोगे और मिल गई तो तो कमफर्ट जोन में चले जाओगे और कमफर्ट जोन बड़ा बोरिंग होता है यह अभी आपको मेरी बात समझ नहीं आएगी लेकिन जब आने वाले दस साल बाद आप अपने आपको देखोगे अगर एक कमफर्ट जोन में पहुच गए तब आपको और यह लाइस होगा कि या लाइफ कितनी बोरिंग है रिपीट होने लग जाती है लाइफ सेम रूटीन चलने लग जाता है शुरू में कुछ दिन तक बड़ा अच्छा लगता है नई कमपनी में गए नई जॉब, नए लोग है हो फिर जैसी रूटीन में जाते हो सब बोरिंग लगने लग जाता है Make growing your habit If that is your habit अगर वो आपकी आदत बन गई है अब आप कुछ कमआल के बन सकते हो अब आप कुछ ऐसे बन सकते हो जिसको देख करके The whole world will be proud of you दुनिया को भी छोड़ो Dunia, whether they will be proud of you or not But you will be proud of yourself Most important